नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल बॉलिवूट पैसेंजर में धर्मेन अपने बेटों सनी और बॉबी के साथ एक ब्लॉक बस्टर हिट दे चुके हैं और इस फिल्म का नाम है अपने ये फिल्म 29 जुन 2007 में सुनहरे परदे पर आई थी और उन्होंने अपने फैंस को निराश नहीं किया बलकि उन्हे और अपना बना दिया है फिल्म अपने की बात करे तो ये एक स्पोर्ट्स ड्रामा थी और अपने का निर्देशन अनिल शर्मा ने किया था साथियो अपने फिल्म में अपना पन बरकडा रखने के लिए धर्मेन अपने बेटों सनी और बॉबी के साथ पहली बार सुनहरे परदे को साजा किया अपने की स्टोरी की बात करे तो इस फिल्म में धर्मेन एक अपमाननित पूर्व मुक्यबाज बलदेव चौधरी की भूमी का निभाते है और अपने बेटों अंगत सनी और करण बॉबी के माध्यम से अपने मुक्यबाजी केरियर में लगे दाकोद होने की कोशिश करते ह अब 15 साल बाद अपने फिल्म का सिक्वल अपने टू के आने का एलान हो गया है साथियो अपने टू की कास की बात करे तो इसमें धर्मेंद्र सनी देवल बॉबी देवल के साथ सनी के बेटे करण देवल का अपना भन भी नजर आने वाला है साथियो परन्तु फीमेल कास को अभी तक गुप्त रखा गया है साथियो करन देवन ने अपने वॉल्यूट करियर की शुरुआत फिल्म पलपल दिल के पास से 2019 में की थी लेकिन ये फिल्म अपना जादू बॉक्स आफिस पर नहीं चला सकी फिर 2021 में एक और फ्लॉप फिल्म वेले देने के बाद शिवाद और आपकी शुपकाउनाओं के साथ हमने अपने टू आपको देने का फैसला लिया है वहीं सनी देवल ने भी वीडियो शेर करते हुए लिखा है बाबाजी के आशिरवाद और आपके प्यार की वजह से आज हम वापस एक साथ नजर आएंगे खुश नसीब हुम है कि पापा, भाई और बेटे के साथ काम करने का मौका मिल रहा है अपने टू में सनी, बॉबी और करन के साथ काम करने को लेकर धनमेंदर काफी उत्सुख है और वे अपने फिल्म को अपनी जिन्दगी की बेस फिल्मों में शामिल करते हैं दोस्तों वही पब्लिक का उस्सा भी बड़ा हुआ है इन तीनों जनरेशन को एक सा सुनेरे परदे पर देखने के लिए तो इंतिजार खत्म करने के लिए इस फिल्म की टेंटेटिव रिलीज डेट 30 डिसमबर 2023 अनाउंस हो गई है साथियो चलिए अब मैं अपना वीडियो समप करती हूँ अगर आपको मैं आप वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को क्लिक करना ना भूले साथियो साथी साथ मुझे कमेंट कर बताए कि आप अगला वीडियो किस फिल्म या बॉलिवर्ट हस्ती के बारे में देखना पसंद करेंगे साथियो धन्यवाद